व्यवसाय के लिए एक बहुत बड़ी समस्या बनती थी समुद्री डकैती, उसके ऊपर सही इलाज निकालने के लिए और परमानेंट उसके ऊपर सॉल्यूशन निकालने के लिए इस बिल के माध्यम से एक सही कानून बनाने का प्रयास माननीय मंत्री महोदय जी ने किया है। इसके लिए मैं उनको सबसे पहले धन्यवाद देता हूं। और सभापति महोदय, इस विषय के ऊपर बोलने के लिए मुझे अवसर दिया, इसके लिए आपको आपको भी मैं धन्यवाद देता हूं। समुद्री डकैती उच्च समुद्र पर व्यापार और वाणिज्य के लिए एक प्रमुख खतरों में से एक है। हिंद महासागर विश्व के तेल उत्पादन और वैश्विक समुद्री व्यापार में एक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, लेकिन समुद्री लुटेरों, तस्करों और आतंकवादियों के कारण हिंद महासागर अत्यधिक असुरक्षित और अस्थिर है। यह पाया गया है कि समुद्री लुटेरों के हमले में दक्षिण पूर्व आशियाई देश सबसे अधिक प्रभावित बन चुके थे। यह अदन की खाड़ी में बढ़ी हुई नौसैनिक उपस्थिति के परिणाम स्वरूप है, जिसने समुद्री डकैती के संचालन को पूर्व और दक्षिण की ओर स्थानांतरित कर दिया और भारत के पश्चिम तट से उनकी निकटता बढ़ा दी है। खास करके सभापति महोदय, मैं बताना चाहता हूं कि तीन दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को एक कच्चे तेल वाहक पर सवार कई भारतीय, करीबन अठारह भारतीयों को नाइजीरिया के तट से अगवा कर दिया और बातचीत के बाद कई दिनों के बाद उनको रिहा कर दिया, लेकिन नाइजीरिया के तट के पास समुद्री डाकुओं के द्वारा अगवा करने की अन्य कई भी घटना इसके पहले भी हुई थी। दो हज़ार बीस में भी दशकों से भारत को समुद्री डकैती के अपराध से संबंधित किसी विशिष्ट कानून के अभाव में ऐसी कई घटनाओं को सामना करना पड़ रहा था और इसीलिए उन्नीस सौ पचानवे में United Nation Convention on the Law of the Sea में एक महत्वपूर्ण संशोधन किया गया और यह बिल उसी प्रतिबद्धता का एक परिणाम है। Anti maritime piracy bill two thousand nineteen जो समुद्री डकैती से संबंधित अपराधियों को अपराधियों के लिए व्यक्तियों के खिलाफ मुकदमा चलाने और हमारे जहाजों और चालक दल को सदस्य की सुरक्षा सहित भारत के समुद्री व्यापार को सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक अंतर्राज्यीय समुद्री डकैती विरोधी कानून बना बना रहे, ऐसा मैं इसको मानता हूं। पहले समुद्री लुटेरे पर भारतीय दंड संहिता यानी I P C act के ऊपर अठारह सौ साठ के तहत सशक्त सशस्त्र डकैती से निपटने के लिए प्रावधानों और विशिष्ट अदालतों के नौवहन अधिकारों अधिकार क्षेत्र के तहत मुकदमा चलाया जाता था।
इसलिए भारत के जल क्षेत्र के बाहर किसी विदेशी द्वारा कई चोरी का कार्य I P C के तहत अपराध नहीं माना जाता था सभापति महोदय, और इससे ऐसे अपराध निपटने के लिए यह बिल सही तरीके से एक महत्वपूर्ण बिल होगा और यह बिल सरकार को भारत के विशेष आर्थिक क्षेत्र के सीमा से सटे समुद्र के सभी हिस्सों को हिस्सों के लिए एक प्रावधान करने का अधिकार इस बिल बिल के माध्यम से मिल रहा है। सभापति महोदय, बिल केंद्र सरकार को संबंधित उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से प्रभावित कानून के तहत समुद्री डकैती के अपराधों के त्वरित परीक्षण के लिए कुछ अदालतों अदालतों को नामित न्यायालयों के रूप में से निर्दिष्ट करने में सक्षम करेगा। लेकिन साथ साथ में मैं और एक भी विनंती करूंगा मंत्री महोदय से, जैसे कि पूर्व सांसद महोदय ने किया, कि एक वेस्ट कोस्ट है, ईस्ट कोस्ट है, ऐसे क्षेत्र में भी न्यायालय का निर्माण होने की आवश्यकता है, ताकि हमारे फिशरमैन जो है, फिशरमैन को भी इस समुद्री डकैती जो है उसे कई समस्या को सामना करना पड़ता है। तो इस बिल में अधिकार क्षेत्र की सीमा, गिरफ्तारी और जब्ती, सजा और दंड, मानवाधिकार पहलू के बारे में मुकदमे के लिए नामित अदालत अदालतों और प्रत्यर्पण के प्रावधान आदि के बारे में भी कई बातें स्पष्ट की है और उसमें वक्त वक्त में संशोधन करने की आवश्यकता भी रहेगी। मुझे पूरी उम्मीद है कि नया प्रस्तावित कानून निश्चित रूप से अधिकारियों को पकड़े गए समुद्री लुटेरों पर मुकदमा चलाने में सक्षम बनाएगा, चाहे उनकी राष्ट्रीयता कुछ भी हो, और यह सदन उसे अधिनियम बना में यह सदन इसे अधिनियम बनाने में मदद करेगा। समुद्री डकैती पर समर्पित अंतर्राज्यीय कानून अंतर्राज्यीय कानून के कार्यान्वयन कार्यान्वयन से भारतीय नौसेना या तटरक्षक को राष्ट्रीयता का परवाह परवाह के बिना पकड़े गए समुद्री लुटेरे पर मुकदमा चलाने में जरूर मदद मिलेगी और इसे भारत को समुद्री डकैती से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रयास का हिस्सा बनाने में मदद होगी। साथ साथ में मंत्री महोदय से भी ये भी मैं एक विनंती करना चाहता हूं कि राज्य यानी अंतर्देशीय जो फिशरमैन है अपने अपने देश के अन्य अन्य राज्यों में, इसमें भी कई जगह पे समुद्रवार चलता है मंत्री महोदय जी। अभी जैसे कि साउथ के कई स्टेट के फिशरमैन महाराष्ट्र में आते हैं, गुजरात के महाराष्ट्र में आते हैं, महाराष्ट्र के अन्य कई जिले में जाते हैं, कई फिशिंग करते करते वक्त श्रीलंका में जाते हैं, तो ऐसे फिशरमैन को भी सही मदद करने के लिए या उनमें कुछ झगड़ा नहीं होने के लिए भी आप सही वक्त पे उसमें कानून बनाकर उनको भी मार्गदर्शन करेंगे, ऐसी मैं आशा व्यक्त करता हूं। और सभापति महोदय, इस बिल का मैं समर्थन करता हूं। धन्यवाद।
Thank you. Shri Kalyan Banerjee.
Sir.